अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में देखने जा रहे हैं कि बच्चों के लिए जो हम साइंस की किताबें लेकर आएंगे क्लासरूम के अंदर, उनके अंदर Conceptualizing Engagement क्या है और Engagement होती क्या है। तो Engagement से पहले हम ये देखेंगे कि हमारे पास जो कहानियों की किताबें हैं उनमें जो नरेटिव किताबें होती हैं बच्चों की, आ, उसका मेन फोकस ये होता है कि उसके अंदर साइंटिफिक वोकेबलरी हो और इन्फॉर्मेशन हो जो बच्चों को दी जा सकती है। नरेटिव कहानियाँ बहुत ही ज़बरदस्त कहानियाँ होती हैं। ये एक बेहतरीन ज़रिया है जिसके थ्रू आप बच्चों को मुख्तलिफ़ किस्म के साइंस के टॉपिक्स जो हैं वो पढ़ा भी सकते हैं, समझा भी सकते हैं। अब चाहे वो किताबें नॉन फिक्शनल हों या फिक्शनल हों या बिल्कुल फैक्ट बेस्ड हों, आ, उन किताबों में किस तरीके से इंफॉर्मेशन बयान की जाती है, that is a very important factor कि बच्चों की साइंस का नॉलेज कैसे इन्हेंस होगा और बच्चे उस किताब को पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे, डेफिनेटली तब पढ़ेंगे जब वो उसको इंजॉय करेंगे। तो आइए हम देखते हैं कि Engagement का कॉन्सेप्ट है क्या। Engagement के कॉन्सेप्ट के बारे में आप देख ही रहे हैं कि यह लिखा हुआ है कि ये मल्टी कंपोनेंट कॉन्सेप्ट है जो वक्त के साथ साथ डेवलप होता है। मल्टी कंपोनेंट कॉन्सेप्ट ये इसलिए है क्योंकि Engagement हमें रिक्वायर्ड करती है कि हम कॉग्निटिवली भी इंगेज हों, हम सोशली भी इंगेज हों, हम इमोशनली भी इंगेज हों और हम फिज़िकली भी इंगेज हों। तो जब ये चार इंपॉर्टेंट फैक्टर, कॉग्निशन मतलब सोचें हम उस चीज़ के ऊपर, थिंकिंग करना, सोशली मतलब कि हम अपने दोस्तों में बातचीत करें, इर्द गिर्द देखें और उस चीज़ पे एक्चुअली काम करें, और इमोशनली मतलब हम जज्बाती तौर पे एम्पैथी और सिंपैथी रखें उस कॉन्सेप्ट के बारे में, और फिज़िकली यानी एक्शन करें, डिसीजन मेकिंग लें और प्रैक्टिकली वो काम करें उस चीज़ के लिए। तो जब ये चारों चीज़ें मिल जाती हैं, इसको हम कहते हैं मल्टी कंपोनेंट Engagement. ये परफेक्ट सेंस ऑफ Engagement है। सो, हमारे पास जो नरेटिव कहानियाँ हैं आ, वो क्या करती हैं, वो ये Engagement डेवलप कर सकती हैं। जब कोई भी बच्चा या शख्स इन चार लेवल पे किसी चीज़ में इंगेज हो जाता है तो हम इसे कहते हैं लर्निंग और हम इसे कहते हैं एक्टिवली इंगेज होना बाय ऑल मीन्स। हमारे पास यहाँ पे कंपोनेंट्स हैं Engagement के, Engagement ऑफ लर्निंग के चार कंपोनेंट हैं जिसके थ्रू जो है लर्निंग इन्हेंस हो सकती है साइंस की किताबें पढ़ के। पहला है कंसेप्चुअल लर्निंग Engagement है साइंस की किताबों में, वर्ड लर्निंग Engagement है, इमोशनल Engagement है और सोशल Engagement है। तो हम सबसे पहले शुरू करते हैं कंसेप्चुअल लर्निंग Engagement से। पहला सवाल हमारे सामने क्या आता है, does the book aim to support children's conceptual understanding engagement? क्या ये किताब का मकसद है जो किताब आपने चूज़ की है कि वो बच्चों की जो है कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है उसको डेवलप करना चाह रही है और बच्चों की जो कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट है उस पर उस किताब का फोकस है। आ, तो अगर ये ऐसा ही है तो वो स्टोरी बुक क्या प्रमोट करेगी, वो इंटीग्रेटिंग होगी और वो एक्सप्लेन करेगी साइंस के कॉन्सेप्ट को आ, एक प्लॉट की फॉर्म में। प्लॉट की फॉर्म जब भी होगी तो एक सीक्वेंस होगा, एक अरेंजमेंट होगी, एक लॉजिकल सीक्वेंस होगा, थीम उसमें जो प्रेजेंट किए जाएंगे वो डेफिनेटली सिर्फ साइंस के होंगे और उसमें साइंस की वोकैबुलरी मौजूद होगी। कंसेप्चुअल लर्निंग Engagement के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ ये आएगी कि जो नरेशन दिया गया है वो should be it should be very clear. उसकी जो डिस्क्रिप्शन है और कॉन्सेप्ट है, उसके जो बिहेवियर हैं, फंक्शन है, स्ट्रक्चर है, कैटेगरीज हैं, एग्जाम्पल हैं, वो तमाम चीज़ें उस कॉन्सेप्ट की उसके अंदर मौजूद होंगी। आ, बच्चे जो हैं उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जो टेक्निकल लैंग्वेज है, जिन्हें हम साइंटिफिक जॉर्गन्स कहते हैं, वो सीखेंगे और पर्पसफुली उस किताब के अंदर वो तमाम के तमाम जॉर्गन्स मौजूद होंगे और उसी से रिलेटेड तस्वीर भी मौजूद होगी ताकि बच्चे प्रॉपरली उन कॉन्सेप्ट को समझ सकें। कंसेप्चुअल लर्निंग Engagement में चीज़ ये इंपॉर्टेंट है हमारे सामने कि वो किताब जिसको आप कह रहे हैं कि ये साइंस की स्टोरी बुक है, वो कैसे सूटेबल है कंसेप्चुअल लर्निंग के लिए उन बच्चों को जिनको आप ये किताबें पढ़ाने जा रहे हैं। सबसे पहले जो चीज़ हमें चेक करनी है वो ये चेक करनी है कि जो कॉन्सेप्ट उस साइंस की किताब में या स्टोरी बुक में मौजूद है साइंस का, क्या वो एक्यूरेट है और वो सही मैसेज कन्वे कर रहा है जो कि एक फैक्ट्स और इन्फॉर्मेशन पे बेस्ड है आ, और वो रिलायबल इन्फॉर्मेशन है। दूसरी चीज़ जो देखनी है कि जो लॉजिक है यानी फ़्लो है, जो प्लॉट है कहानी का, क्या वो लॉजिकल ऑर्डर में है, आ, यानी आइडियाज़ जो हैं वो प्रॉपरली सीक्वेंस से एक दूसरे के साथ लॉजिकल ऑर्डर में कनेक्टेड हैं। और तीसरी और सबसे अहम चीज़, क्या वो कहानी बच्चों के कॉग्निटिव लेवल के मुताबिक है, बच्चे वो वोकैबुलरी पढ़ भी सकते हैं या नहीं, वो कॉन्सेप्ट समझ भी सकते हैं या नहीं, वो जो साइंटिफिक प्रिंसिपल्स हैं क्या वो बच्चे आ, उनका वो लेवल है कि वो उन्हें समझ पाएंगे, उन तस्वीरों को देख के वो कॉन्सेप्ट उन्हें समझ आ जाएंगे। अगर तो हैं then it is well and good, अगर नहीं है तो हमें कोई और बुक ज़रूर देखनी चाहिए जो कि बच्चों के मेंटल लेवल के मुताबिक हो।